तो गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो वर्षा है ना, ये क्या होता है। अगर ये वीडियो पसंद नहीं आएगी तो यार डिसलाइक कर देना। तो वर्षा है ना यार, आज हम इसी के विषय में फुल जानकारी लेंगे। तो गाइस सबसे पहले आप लोग तो को तो ये पता होगा कि जब वायु गर्म होती है तो वो धीरे धीरे ऊपर की ओर उठती है। ये तो पता है कि जब वायु गर्म होती है तो क्या के ऊपर ऊपर की ओर उठती है। अगर जैसे ही जैसे अगर वायु ऊपर उठती है तो वो क्या होती है, ठंडी होती है। जी हाँ दोस्तों, अगर वायु अगर धीरे धीरे ऊपर उठती है तो वो क्या होती है, धीरे धीरे वो ठंडी भी हो जाती है। और कुछ दूर ऊंचाई पर, जैसे आसमान में वो जा रहा है तो क्या होगा, ठंडी होगी। और वही कुछ दूर ऊंचाई जाने के बाद वह इतनी ठंडी हो जाती है, इतनी ठंडी हो जाती है कि उसमें जो जल वाष्प होता है ना, संघनित होकर छोटे छोटे जल की बूंदों में वो मतलब क्या होते हैं, नीचे की ओर गिरने लगते हैं। मतलब देखिए, कहने का मतलब है कि जब वायु ऊपर उठती है तो वह ऊपर इतनी ठंडी हो जाती है, कुछ दूर के बाद वो क्या होती है, मतलब संघनित होकर मिलकर वो छोटी छोटी जल के रूप में मतलब गिरने लगती है। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर वायु में जल की बूंदें यानी कि जल वाष्प की बूंदें अगर भारी हो जाती है तो वह नीचे की ओर गिरने लगती है, और जब वो नीचे की ओर गिर रही है तो वही गिरती हुई बूंदों को बोलते हैं वर्षा। ठीक है, आसानी से हम ये कह सकते हैं कि अगर वायु में जल की बूंदें, वायु में पानी की जो बूंदें हैं अगर भारी हो जाएंगे तो वो नीचे की ओर गिरने लगेंगे, तो वही हो गया आपको वर्षा। ठीक है, तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ।